जी नमस्ते, जय जगन्नाथ। मैं हूं गौरांग पंडा, Panda Astrology में आप लोगों का स्वागत करता हूं। एक नए वीडियो मीन लग्न, और ये वीडियो संक्रांति से संक्रांति तक का, इसको राशि के हिसाब से नहीं है, इसको लग्न के हिसाब से आप देखोगे तो आपको बेटर परफॉर्मेंस मिलेगा। लग्न मीन लग्न आपका ये बारहवां घर में एक लिखा होगा, या तो ए एस सी या तो लॉ ऐसे कुछ लिखा होगा, तभी तो ये वीडियो आपके लिए। और 16 जुलाई 2024 से 16 अगस्त 2024 तक का एग्जैक्टली 16 जुलाई को संक्रांति होता है, इसको कर्क संक्रांति कहलाता है। ग्यारह बजकर उनतीस मिनट सुबह संक्रांति का मोमेंट ट्यूसडे पड़ता है। चंद्रमा इसी दिन तुला साइन में है और संक्रांति का नक्षत्र विशाखा नक्षत्र जो कि बृहस्पति का, और सूर्य का दक्षिणायन शुरुआत, जैसे ये कर्क से मकर तक जाते जाते दक्षिणायन और मकर, जैसे मकर संक्रांति होता है तभी से उत्तरायण सूरज देव का, सूरज भगवान का होता है। इसमें नक्षत्र डिवीजन, तारा चक्र, ट्रांजिटिंग ऑफ प्लैनेट्स और चंद्रमा लग्न से जो ट्रांजिट होता है उसको आप डेली हिसाब से, डेली राशिफल के हिसाब से भी देख सकते हैं, लेकिन ये चंद्रमा से कोई कैलकुलेशन नहीं, लग्न से। और दृष्टियां, एक्सपेक्टेशन। छोटी सी सूचना, 22 जुलाई हर साल मेरा बर्थडे जब पड़ता है, मैं बहुत स्पिरिचुअल की स्टैंड पॉइंट के ऊपर इसको मनाता हूं और आप लोगों के साथ शायद मैं मीना लग्न ज़्यादातर दे नहीं पाता हूं, सो ये सोचना जरूरी समझा। कमिंग 22 जुलाई को बर्थडे एंड उसी दिन पहला सोमवार, कावड़िया का पहला जलाभिषेक, श्रावण महीने का पहला, और उसी दिन मैं बहुत भाग्यशाली हूँ, इस बार मेरा जन्मदिन पड़ता है। एंड इस जन्मदिन को मैं अकेला कभी भी मन में ये शंका नहीं है कि मैं उसको खुद मनाऊं कहीं जाके दोस्तों के साथ। हर साल मैं ऐसे स्पिरिचुअल एक्टिविटीज और आप लोगों के साथ लाइफ में आता हूँ और इसी बार वही होगा। एकादश रुद्री, 11 बार रुद्राभिषेक, दुर्गा सप्तशती चंडी आहुति, हवन, आवाहन, गणपति पूजन, आवाहन, सारे चीज, कई भिखारी, कुष्ठ रोगी, सेडलेस पुअर्स बुलाया जाएगा। भरापेट भोजन, कुछ पैसा, चप्पल, छतरी, पहनने के लिए कुछ कपड़े, ब्राह्मण भोजन, ये सब सब रखा गया। एंड ये सारे चीज़ आपका लाइव वीडियो में ही आपको मिलना शुरू हो जाएगा सुबह नौ साढ़े नौ बजे से शाम 5 बजे तक। इसमें अगर पार्टिसिपेट आप करना चाहते हो तो फास्टिंग रखें।
और आपका नाम, राशि, लग्न और गोत्र ये व्हाट्सएप नंबर में दीजिए। और ये संकल्प मैं खुद ही करूंगा माइक पे, माइक्रोफोन पे, जो कि आप लाइव में देखोगे। और इसके लिए कंट्रीब्यूशन रखा गया है तीन सौ रुपया। बीते साल रखा गया था दो सौ रुपया, इसी बार तीन सौ रुपया रखा गया। और तीन सौ रुपया यही नंबर, यही व्हाट्सएप नंबर, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम का, इसमें ट्रांसफर करके कि स्क्रीनशॉट दीजिए और साथ साथ लग्न, राशि, गोत्र और आपका शुभ नाम। परिवार में एक जन का करना है तो थ्री हंड्रेड, तीन सौ रुपीज भेजना। अगर कई जनों का करना तो इंटू थ्री हंड्रेड। बस छोटी सी सूचना। प्रभु श्री जगन्नाथ अभी रथ में है। रथे तो वामनं दृष्ट्वा पुनर्जन्म न लभ्यते। यह टाइमिंग में अगर कोई भी देख ले तो अगले जन्म नहीं मिलता, शरीर नहीं मिलता, मोक्ष ही हो जाता है। अगर पॉसिबल हो तो आप आइए जगन्नाथ धाम पुरी, इसको सुंदर सा नजारा आप देख के जाइए। मीन लग्न, लग्न में अभी आपका राहु देव विराजमान है और ये राहु अभी अभी आए हैं शनि के नक्षत्र में, उत्तरा भाद्रपदा नक्षत्र में ट्रांजिट पे आए राहु। लग्न से सेकंड हाउस खाली, थर्ड हाउस में आपका बृहस्पति के साथ मंगल, फोर्थ खाली, फिफ्थ हाउस में शुक्र, सूर्य और बुध, सिक्स खाली, सेवेंथ हाउस में केतु, एट हाउस चंद्रमा ढाई ढाई दिन में ट्रांजिट करता है, सो एट हाउस पे अप्रोक्स खाली, नाइन्थ खाली, टेंथ खाली, इलेवेंथ खाली और ट्वेल्थ हाउस शनि अपना मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में बकरी हो गया तीस जून से, जो कि बारहवां से ग्यारहवां घर को ट्रांजिट बकरी पोजीशन में। ये है प्लानिटरी पोजीशन से आपका। और ये शनिदेव के ऊपर कोई प्लानिट का दृष्टि नहीं है अभी। और आपका लग्न लॉर्ड बृहस्पति है और ये बृहस्पति केतु से एक्सपेक्टेशन करता है, जैसे बृहस्पति का पांचवा दृष्टि, बृहस्पति केतु से एक्सपेक्टेशन करता है। केतु बृहस्पति में गुरु शिष्य का संबंध है, राहु बृहस्पति में नहीं है। और ये बृहस्पति का पांचवा दृष्टि भी पड़ता है केतु के ऊपर। ये है एक प्लानिटरी पोजीशंस। और बृहस्पति अभी के लिए है यहाँ ट्रांजिट ले रहा है। चंद्रमा का नक्षत्र में अभी है रोहिणी और चंद्रमा आपका पंचम भाव का अधिपति, हर क्रिएटिविटी चीज का, ये दुनिया को जो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर आप आए हो क्या करने के लिए, वो काम कराने, नया सोच, नया इनोवेशन, नया क्रिएटिविटी का कारकत्व है आपका चंद्रमा। कहीं आपका जन्म पत्री में चंद्रमा छठा, आठवां और बारहवां घर में बिलोंग्स नहीं करता है आपका लग्न से, ये बड़ी बात है। राहु का दृष्टि में नहीं है, राहु का साथ नहीं है, मालेफिक प्लैनेट बारहवां घर का ओनर शनि के साथ कहीं बीस दोष नहीं बनता है, चंद्रमा कहीं अकेला, जैसे आगे का घर खाली पीछे का घर खाली, केमद्रुम योग नहीं बनता है। चंद्रमा के आगे कोई मालेफिक प्लैनेट है, पापी ग्रह है, पीछे कोई पापी ग्रह है, तो कोई कर, पाप कर्तारी योग नहीं बनता है। जो बृहस्पति आपका लग्न लड़, जो पंचम भाव का अधिपति आपका शुक्र, कहीं वो बृहस्पति से चंद्रमा का रिलेशन छठा आठवां बारहवां घर नहीं बनता है, तभी एक सकटा योग बनता है। जरूरत पड़ने पर आपका अपने लोग पीठ दिखा देंगे, बाहर का लोग आप निछावर होके आ जाएंगे आपके साथ जोड़ने के लिए। लेकिन आप जिसके ऊपर इतने ट्रस्ट रखे, जो नेटिव्स रिलेटिव्स, समय आने पर वो लोग मुंह नहीं दिखाएंगे। कहीं अगर इस तरह का योग आपका बनता है। टेंथ हाउस ओनर आपका बृहस्पति है, वो कहीं राशि चार्ट में आपका छठा आठवां बारहवां बिलोंग्स नहीं करता है, तब तो एक डर योग पैदा पैदा हो जाता है। डर, फियर, फियर, भय कि मैं इसको करूं होगा या नहीं होगा, लॉस हो जाएगा, प्रॉफिट होगा कि नहीं, क्या होगा, सारे चीज आपका मन में इस तरह का एक भावना लेकर आ जाता है, ताकि आपका कॉन्फिडेंस लेवल को पूरा लो कर देता है। ज्योतिष में कई सारे योग है, पॉजिटिव योग भी इसी हिसाब से भी बहुत सारे हैं। यही चंद्रमा बृहस्पति के साथ आपका लग्न लड़ के साथ पंचम भाव का स्थिति कहीं पर अगर हो जाएगा, गजकेसरी योग बनता है, एंड वही जो हाउस में वो बनता है, वो हाउस का एक्टिवेशन आपका डबल हो जाता है। तारा चक्र में कहीं बृहस्पति आपका बद्ध तारा में, प्रत्यहरी तारा में, क्षम तारा में नहीं पड़ता है। अगर पड़ता है तो आपका लग्न लड़ आपके लिए उतना फायदेमंद नहीं है, बेनिफिटेड नहीं है। ये पास्ट कर्म के हिसाब से सब मिलता है। पचास बच्चे क्लास में पढ़ता है, एक ही टीचर, एक ही सब्जेक्ट, एक ही यूनिफॉर्म, एक ही हॉस्टल, एक ही खाना, लेकिन निकलता क्या कुछ और है। कोई पुलिस अफसर निकलता है तो, तो कोई चोर निकलता है, कोई आईएएस निकलता है तो कोई फॉरेन जाके अब्रोड में सेटलमेंट हो जाता है, कोई टली पुलर होता है तो कोई मजदूरी करता है। कारण क्या है? पास्ट कर्म, जो बोया वो तो काटेंगे। सो ये सारे प्लैनेट्स का पोजीशन हमारा जीवन को उसी हिसाब से, उसी रास्ते से लेता है। पश्चाताप, प्रयास, फिर प्रयास, फिर पश्चाताप के साथ साथ जीवन चलता है।
ये कमिटमेंट को आ जाइए आप, पश्चाताप का कोई कारण ही नहीं रहेगा कि हाँ मेरा पास्ट में कुछ कर्म ऐसा ही था जिससे बंधन में मैं बंधे हुए थे, शायद ये होने के बाद ये बंधन टूट गया, अब मैं फ्री हो गया, अब मुझे नया इनोवेशन के ऊपर <coughs> फोकस करना है, <coughs> आगे बढ़ना है। और शनि आपका लेसन देने वाला प्लैनेट बारहवां घर में, और ये इलेवेंथ हाउस का भी ऑल्सो ओनर है शनिदेव। ग्यारहवां बारहवां, ग्यारहवां और बारहवां, इलेवेंथ और ट्वेल्थ आय आत्मसंतुष्टि के चीज आपको मिला देंगे, एक्सपेंडिचर के चीज आपको मिला देंगे, बीच में आप खड़े हो जाओगे कि अरे यार मेरे को मिला लेकिन टिका नहीं, वो भी चला गया, बात क्या है। सारे चीज आपका मानसिक स्तर पे, आत्मिक स्तर पे, शारीरिक स्तर पे, भावना के स्तर पे, पारिवारिक, सामाजिक, हर स्तर में आया मतलब नहीं पैसा, आया मतलब ये होते हैं संसार को जो आए हो आप, जो शरीर लेके जो नाम आपको आइडेंटिफिकेशन दिया गया, आपके लिए कुछ ड्यूटी बनता है, एंड वो ड्यूटी में आप एफर्ट लगाते हो, लगाने के बाद लास्ट में जो फ्रूटफुलनेस, जो जूस निकलता है हर एफर्ट का, वो ही आया होता है, वो ही इलेवेंथ हाउस होता है। और इलेवेंथ का ओनर आपका शनि, ऐसे इजी में आपको वो आया नहीं मिलता है, बहुत मेहनत लगाना पड़ता है आपको, बहुत एफर्ट लगाने के बाद तभी गन्ने का जूस निकलता है सर जी। ये मीना लगना देवताओं का लगना है, बृहस्पति का प्लैनेट्स का ओनरशिप का घर है। लॉ ओबीडियंट हो आप, सिस्टम की बाहर जाने का आपका कभी मन नहीं है, हमेशा सिस्टम के दायरे में, बावजूद इसके आपको कई सारे दुख मिलता है। आप बृहस्पति ग्रुपिज्म का हो, आपका ग्रुपिज्म में बृहस्पति, चंद्रमा, मंगल और सूर्य, ये चार प्लैनेट्स आते हैं। अगर क्या कुछ मिलेगा आपको तब तो ये चारों से ही मिलेगा। और आपका अनदर अपोजिशन ग्रुपिज्म है शुक्र का, सो शुक्र, शनि और बुध, ये तीनों में से आपको ओनली लाइफ का लेसन, पास्ट लाइफ का कर्म का बंधन को टूटना, टूटाना या मुक्त होना। प्लैनेट्स दंड देता है, प्लैनेट्स पीरियड के हिसाब से पनिशमेंट देता है, ये प्लैनेट्स का जिम्मेदारी नहीं है पास्ट लाइफ का। वही जन्म में मैंने किसी को मार दिया, मैं ताकतवर था, गुंडा था, पैसा वाला था, नेता मंत्री था या क्या कुछ था, लेकिन जिसको मारा ना वो कमजोर था, पीड़ित था, पुअर था, गरीबी था, चले ठीक है मैंने मार दिया, लेकिन उस टाइम एग्जैक्टली वो जो उसका जो क्राइंग, जो पेन, ये यूनिवर्स में पूरा का पूरा फाइल स्टोरेज हो जाता है।
हमारा हर लेखा जोखा चीज ये यूनिवर्स में रहता है। कोई मंदिर में कोई देवता देवी नहीं होता है, ये यूनिवर्स में ही सारे गॉडेस होता है। इसलिए तो मुनि ऋषि ने वो लेटर्स को खंगाला। कई लेटर्स को जोड़ने के बाद जब आप वाइब्रेट करोगे वो मंत्र बन जाता है। एंड हर देवी देवताओं का एक एक अलग अलग सा मंत्र होता है। जब आप प्रोनाउंसिएशन करोगे वो वाइब्रेशन जाके वो पावर के साथ टकराता है पक्का, एंड रिटर्न आता है। न्यूटन तो अभी का है, न्यूटन ने जो निकाल के बताया कि every action has equal and opposite reaction, वो, वो अभी का चीज है। ये मुनि ऋषि ने कई दिनों से इस, इसी चीज को निकाल के जनमानस को दे दिए। शब्द ब्रह्म। सो आपका नाइन्थ हाउस मंगल, नाइन्थ हाउस का मंगल का अधिपति अधिष्ठात्री देवी बगलामुखी। अगर आपका मीन लग्न है तो दसमहा विद्या में से एक देवी, एक गॉडेस आपका सब कुछ है। और ये वैष्णवी है, कोई तांत्रिक क्रिया के साथ नहीं है, वैष्णवी है। ओम ह्रीं बगलामुखी सर्वदुष्टानां वाचा मुखं पदं स्तंभय जिह्वं गणय बुद्धिं विनाशाय ह्रीं ओम स्वाहा। या तो नमन लगाए अगर जाप करते हो, अगर आहुति देते हो तो स्वाहा लगाइए। ये आपका डेस्टिनी, डेस्टिनेशन। और आपका सिक्स हाउस सूर्य, गवर्नमेंट से आपका अनबन, अगर गवर्नमेंट में रिलेट में आप जॉब में हो, आपका अनबन कहीं ना कहीं टकराना, होना चीज ना होना, सिक्स का ओनर सूर्य कहीं डेबिलिटेड नीच हो गया ये आपका अष्टम भाव में, तो गवर्नमेंट सेक्टर में आपको बहुत एक्सप्लोइट होना पड़ेगा सर। कहीं ये सूरज भगवान अगर आपका आठवें घर में है और राहु का दृष्टि या तो राहु का साथ, इम्प्रिजनमेंट, कई दिन हो, कई घंटा हो, कई साल हो, ये कई सारे चीजें हैं। ये ज्योतिष है बहुत लंबा खिंचता है डिस्कस करने से। और आपका पंचम भाव में अभी शुक्र, जो कि आपका थर्ड और आठवां घर का अपोजिशन जेंडर से जरा सतर्क रहे। अपोजिशन जेंडर, आप जो भी जेंडर हो, अपोजिशन जेंडर से सतर्क रहे। और राहु अभी शनि का नक्षत्र में है, राहु अभी अभी आए हैं उत्तरा भाद्रपदा नक्षत्र को, कारण इसका पांचवा दृष्टि में ये पंचम भाव शुक्र, सूर्य, बुध, एंड ये आपके लिए अपोजिशन प्लैनेट्स है। फालतू में कहीं कोई फंसाया ना दे, दूरियाँ रखे।
कोई अपोजिट जेंडर के द्वारा आप बदनामी हो सकते हैं। ये हाउस पंचम भाव आपका हर क्रिएटिविटी एक्टिविटीज को ब्रेक पड़ा रखा है, करने नहीं देता है। चले प्रोटेक्शन देते हैं आपका बृहस्पति। सेवेंथ हाउस में केतु, फैमिली लाइफ को प्रायोरिटी रखे, परिवार में एक बैलेंस को मेंटेन, संतुलन ठीक से रखे। सेकंड हाउस का ओनर मंगल देव आपका थर्ड हाउस में बृहस्पति के साथ। अभी ये जो समय चल रहा है, आप ओनली आपका कम्युनिकेशन स्किल के माध्यम से आपका बात, आपका इंटरेक्शन, जो कि एक हिप्नोटिज्म पावर मिलता है, तभी तो आपका बात कोई मानता है या सुनता है। इसलिए तो मैंने कहा बगलामुखी का पूजन आपके लिए जीवन भर वशीकरण, सम्मोहन, उच्चाटन, मोहन सब कुछ है उसी में, अनमोल चीज है आपके लिए। नाइन्थ हाउस का ओनर का इष्ट देवी बगलामुखी, 36 का लेटर का अक्षर है, कभी भी 37 मत करना या तो 35 मत करना। कहीं अगर भी हो, अगर याद आ गया तब तो मंत्र को पूरा करनी है। सारे चीज येलो कलर का, प्रसाद से साड़ी तक, और आप पूजा करोगे आपका भी वो वेशभूषा भी येलो होना चाहिए। कई सारे चीज, बस नमन करे, खुद को समर्पण करे। इतना सारे आप साधक हम नहीं है, बस समर्पण का भाव होना चाहिए, काफी है इतना। वो साधक से बहुत बड़े लेवल का चीज है, होता है आपका समर्पण आंखों में दो बूंद आंसू, ये भोग है, ये प्रसाद है माँ के लिए, ये सब कुछ है, ये बलि है, ये सब कुछ है। वहां पर कोई किसी चीज का जरूरत नहीं, 10-12 ब्राह्मण बुला के आहुति लगा के ये करे वो कोई जरूरी नहीं है। अंतर से, तन से, मन से, अंदर से, कई कोने से वो निकलना चाहिए, वो आंसू पेन आपका निकलना चाहिए कि माँ मेरे को ये सब क्यों मिलता है, क्या बिगाड़ा है मैंने, मैं तो एक लॉ ओबीडियंट पर्सन हूँ हमेशा। और जो 22 जुलाई, 22 जुलाई की माँ बगलामुखी का भी आह्वान है, इसमें कलश इसके लिए पर्टिकुलर हर बर्थडे में, जन्मदिन में बैठाया जाती है। और पक्का तो 108 आहुति ही होती है। छोटी सी वीडियो था। अब चलते हैं चंद्रमा का ट्रांजिट आपका लग्न से। जिस दिन ये ट्रांजिट होता है 16 जुलाई को एग्जैक्टली ग्यारह बजकर उनतीस मिनट से सात बजकर इक्यावन मिनट पीएम तक ये तुला साइन में है। टच करेंगे सात बजकर इक्यावन मिनट, लेकिन इसी टाइमिंग में यहाँ पर है आठवां घर। ये टाइमिंग आपके लिए उतना ठीक नहीं है।
वृश्चिक तक जाने तक। ओके, वृश्चिक टच हो गया, इसको मैं क्रॉस देता हूं। वृश्चिक टच हो गया कब? 16 जुलाई को। ये भाग्य भाव है आपका, लेकिन चंद्रमा यहाँ नीच और आपका लग्न लॉर्ड बृहस्पति का सातवां दृष्टि, तो संचित कर्म भाग्य से, भाग्य के आधार पे आप वो इन करोगे। इसको टिक देता हूं। तो धनु साइन टच हो गया, मकर तक धनु टच हो गया। धनु कब? 19 जुलाई। धनु से मकर तक जाने तक, मकर कब टच करेगा? 21 जुलाई। यहां पर 21 जुलाई को टच करेगा, 21 को। इलेवेंथ हाउस आपका शनि का वक्री दृष्टि इलेवेंथ हाउस में, लेकिन शनि यहां आया नहीं, लेकिन फोकस इसका है। तो चंद्रमा के मायूसी इतना नाजुक सा, इतना कोल्ड, इतना सॉफ्ट, वो शनि की चपेट में जब आ जाते हैं ना, वो सहम जाता है। सो सर, मकर, कुंभ, मीना तक, यहाँ राहु, यहाँ शनि, यहाँ इलेवेंथ हाउस के वक्री, तो मकर, कुंभ, मीना, ये डेटेड्स मस्ट बी नोटेड, ये क्रॉस। तो मीन साइन से मेष साइन को टच करेंगे 27 जुलाई को, ये सेकंड हाउस है। ऑफकोर्स शनि का तीसरा दृष्टि, लेकिन शनि का वक्री पोजीशन इस, इस, इसकी ओर है और कोई मालेफिक का दृष्टि नहीं है। पैसा के लिहाज से ठीक जाएगा, मेष साइन परिवार के लिहाज से ठीक जाएगा। उनतीस सात जुलाई वृषभ टच करेंगे, बृहस्पति के साथ गजकेसरी योग बन जाता है यहाँ, और मंगल के साथ अपना मित्र थर्ड हाउस। कम्युनिकेशन के बलबूते पर विन करोगे सर, राइट देता हूं। क्या हुआ ये पेन को? एक सेकंड, सॉरी, क्षमा चाहता हूं, मार्कर को चेंज करता हूं। Sorry for interruption. Next वृषभ के बाद मिथुन साइन टच करेंगे 31 जुलाई, जो कि आपका फोर्थ हाउस, लेकिन कोई मालेफिक का दृष्टि नहीं है यहां पर। सुख भाव में कहीं ना कहीं बढ़ोतरी। मिथुन से कर्क तक खुद का घर है चंद्रमा का, 3 अगस्त पांच बजकर इकतालीस मिनट सुबह तक पहुंचेंगे, लेकिन यहाँ सूरज है, वो अमावस्या के नियर बाय हो जाएगा। पंचम भाव राहु का पांचवा दृष्टि। हर क्रिएटिविटी एक्टिविटीज को अपना नॉलेज टैलेंट के साथ शुरुआत करें, नहीं तो ना करें।
तो कर्क से सिंह तक पांच अगस्त तीन बजकर इक्कीस मिनट, सिक्स हाउस शनि का सातवां दृष्टि। किसी के साथ पंगा मत ले, तुत्तू में ना करे, लड़ाई झगड़ा मत करे एंड क्रेडिट मत ले। सिंह से कन्या तक केतु के साथ फिर ग्रहण दोष, राहु का पांच सातवां दृष्टि और बृहस्पति का पांचवा दृष्टि। ऑफकोर्स राहु बृहस्पति में बॉन्डिंग, परिवार में क्या कुछ अगर तुत्तुम नमे में मानामानी था उसको सुलझाइए, वो सुलझ जाएगा। या तो बिजनेस पार्टनरशिप में ऐसा क्या कुछ था, सुलझने का बहुत चांसेस। तो कन्या से तुला साइन टच करेंगे दस अगस्त चार बजकर अठारह मिनट, अष्टम स्थान, क्रॉस देता हूं। नेक्स्ट वृश्चिक, तुला से वृश्चिक आपका चंद्रमा का नीच का घर है, लेकिन बृहस्पति का और मंगल का सातवां दृष्टि, वही अपना भाग्यभाव की बलबूते पर विन करोगे। पंद्रह अगस्त स्वाधीनता दिवस, धनु साइन टच करेगा, दसम भाव, जॉब प्रोफेशन में खुशी रहोगे, कहीं से क्या कुछ अपॉर्चुनिटी बेनिफिटेड रहोगे। और धनु से मकर साइन फिर सत्रह अगस्त पांच बजकर अट्ठाईस मिनट पीएम, ग्यारहवां घर। यहाँ शनि का वक्री दृष्टि तो है, लेकिन बृहस्पति का नौवां दृष्टि, सो पैसा के लिहाज से ठीक जाएगा, इसको राइट मार्क देता है। छोटा सा वीडियो, ये कोई व्यक्ति विशेष का हॉरोस्कोप नहीं है, कोई इंडिविजुअल का हॉरोस्कोप नहीं है। इंडिविजुअल का हॉरोस्कोप में बहुत कुछ देखना पड़ता है, बहुत कुछ मिलता है। और सूचना जो था बाईस जुलाई के लिए दे दी। इतने में वीडियो क्लोज करते हैं, अगले बार फिर मुलाकात होगा। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। जय जगन्नाथ।